रास्ट्रे रासधानी में पिछले 24 खंटे में कोरोना वाइरस की 1257 नय मामले दर्च किये गए और 8 संक्रमितु के मृत्य हो गए दिली सरकार के स्वास्ट बुलिटिन की अनुसार दो महीने से अधिक समय में पहली बार एक दिन में मौत के मामले 10 से कम हुए हैं दिली में 5 अगस्त को कोविड-19 से मौत के 11 मामले सामने आये थे और रास्धानी के हालात में अच्छा सुधार दिखाई दिया दिली में अब तक संक्रमड के कुल 1,47,391 मामले दर्च किये गए जिन में से 1,32,384 लोग स्वस्त हो चुके हैं और उन्हें छुट्ती दिया चुकी है जंब कश्मीर प्रशासन ने 16 अगस्त से माव वैश्नो देवी की यात्रा को शुरू करने की इजास्त दे दी है देश में कोरोना संक्रमड शुरू होने के बाद मार्च में ही वैश्नो देवी की यात्रा बंद कर दी गई थी यात्रा में शामिल होने के लिए जम्बु कश्मीर प्रिशासन ने कई नियम बनाये हैं सोशल डिस्टेंसिंग कई नियमों का पालन सुनिश्चित हो इसको देखते हुए जम्बु कश्मीर प्रिशासन ने एक दिन में 5000 लोगों को ही माता के दर्शन की इजाज़त दी है वैश्विक महमारी कोरोना का संकट अमेरिका में भी लगतार बढ़ रहा है ऐसे में कोरोना वारस पर लगाम को लेकर अमेरिकी राष्टपती डोनाल ट्राम्प लागतार जरूरी फैसले लेने में जुटे हुए हैं इसी के मद्दे नजर उन्होंने बताये कि अमेरिकी प्रिशासन वैक्सीन बनाने वाली कमपनी के साथ एक समझोती की तैयारी में है इसके पूरा होने पर कमपनी कोरोना वारस को लेकर वैक्सीन तैयार करेगी जिसकी 10 करोडोज वो उपलप्त कराएगी भारत में कोरोना के मामले अब 23 लाग क्याकड़े को पार कर गए हैं देश में संक्रमण के बढ़ती केसों के बीच कुछ राज्यों ऐसे हैं जहां टेस्टिंग की संख्या बाकियों के मुकाबले अब तक काफी नीचे रही है एक दिन पहले ही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐसे राज्यों का नाम लेकर कहा था कि बिहार, गुजरात, यूपी, पश्यमंगाल और तेलंगना में टेस्टिंग बढ़ाने पर खास बल देने की बात सामने आई है डबलो अच्यों ने सोमवार को कहा कि कोरोना वाइरस से जंग में अभी उम्मीद की किरर बाकी है डबलो अच्यों का बयान ऐसे वक्त में आया जब पूरी दुनिया में कोरोना संक्रमितु की संक्या बढ़कर दो करोड के पार हो गई है इस जानलेवा वाइरस की चपेट में आने से अब तक साढ़े साथ लाख लोग अपनी जान गवा चुके हैं डबलो अच्यों के निदेशक टेडरोस अधनोम ने जेनेवा में एक पीसी के दोरान कहा मैं जानता हूँ आप में से बहुत से लोग काफी दुख में हैं पूरी दुनिया के लिए बहुत मुश्किल समय है लेकिन मैं स्पॉस्ट कर देना चाहता हूँ कि हमारे पास अभी भी उम्मीदे बाकी हैं फिर चाहें वो कोई देश, शेत्र, शेहर या कोई कस्बा ही क्यों न हो कोविद नाजिन को रोकने में अभी भी बहुत देरी नहीं हुई है